हेलो साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों आज की ये क्लास बीएड सेकंड ईयर के पेपर सेकंड की है, जो कि है क्रियात्मक अनुसंधान और अधिगम का आंकलन। ये आपका पेपर सेकंड है। तो इसके अंदर आज हम पहला टॉपिक कवर करेंगे जो कि है आकलन यानी कि Assessment. आकलन क्या होता है, इसका अर्थ क्या है, परिभाषा, इसके प्रकार कितने हैं, आवश्यकता और विशेषताएं, यानी कि लगभग इस टॉपिक को आज हम इस क्लास में कवर कर लेंगे। तो आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा और लास्ट में अगर आपको ये टॉपिक समझ आता है, ये टॉपिक अच्छा लगे, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए सबसे पहले क्लास को स्टार्ट करते हैं और आकलन के बारे में समझने का प्रयास करते हैं। देखिए आकलन जो है इसे हम इंग्लिश में Assessment कहते हैं और इसका शाब्दिक अर्थ अगर देखें, आकलन जो शब्द है इसका अर्थ क्या होता है, तो इसका अर्थ होता है पास बैठना एवं अवलोकन करना। तो ये रहा इसका शाब्दिक अर्थ। अब आगे देखिएगा, यदि कक्षा की बात की जाए तो पाठ्यक्रम से संबंधित यानी कि सिलेबस से रिलेटेड विद्यार्थी की कितनी प्रगति हुई है, बच्चे ने उसमें कितनी उपलब्धि हासिल की है, इन सब चीज़ों की जानकारी को इकट्ठा करना, वर्णन करना और उनका विश्लेषण करने की सुनियोजित यानी कि बहुत ही अच्छे तरीके से उसकी प्लानिंग करना और इस निरंतर प्रक्रिया को ही हम क्या कहते हैं, आकलन कहते हैं। तो इस तरीके से आप अगर और भी आसान शब्दों में जानने का प्रयास करें तो देखिए आकलन क्या है। आकलन एक ऐसी प्रक्रिया होती है जिसके अंतर्गत एक शिक्षक क्या करता है, विद्यार्थियों के बारे में सतत जानकारी इकट्ठा करता है कि किन विद्यार्थियों को किस में कठिनाई हो रही है, किस विषय में परेशानी हो रही है, या फिर कौन से ऐसे विद्यार्थी हैं जो आगे की चुनौतियों के लिए तैयार हैं। इनकी पहचान करके शिक्षक क्या करता है, कक्षा में हर किसी की ज़रूरतों के यानी कि हर एक विद्यार्थी की ज़रूरतों को बेहतर ढंग से पूरा करने के लिए अध्यापन में जो उसकी प्रक्रिया है पढ़ाने की, उसमें अपने पढ़ाने की शैली में बदलाव कर सकता है। तो इस तरीके की प्रक्रिया को हम क्या कह ले कहते हैं, आकलन कहते हैं। उसका बच्चों के बारे में, विद्यार्थियों के बारे में उनके प्रदर्शन की जानकारी देना उन्हें कि वो कैसा परफॉर्म कर रहे हैं, किस सब्जेक्ट में कैसा परफॉर्म कर पा रहे हैं, इस बारे में उनका मार्गदर्शन करना कि वो किस तरीके से इसमें आगे सुधार कर सकते हैं और किस तरीके से आगे वो बढ़ सकते हैं। तो इस प्रक्रिया को हम आकलन कहते हैं। I hope आपको इसका अर्थ अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब आगे देखिएगा, आकलन की परिभाषा जान लेते हैं जो कि इरविन के अनुसार दी गई है।
इन्होंने परिभाषा दी कि आकलन क्या है, छात्रों के व्यवस्थित विकास के आधार का अनुमान है। यह किसी भी वस्तु को परिभाषित कर चयन, रचना, संग्रहण, विश्लेषण और व्याख्या और सूचनाओं का उपयुक्त प्रयोग कर छात्र विकास और अधिगम को बढ़ने की प्रक्रिया है, सॉरी बढ़ाने की प्रक्रिया है। अब यहाँ पर आपको यहाँ से और भी अच्छे से अर्थ क्लियर हो गया कि आकलन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें विद्यार्थियों को उनके बारे में उनका मार्गदर्शन किया जाता है और सबसे पहले तो उनकी कमियों को देखा जाता है कि कहाँ पर बच्चों की किस सब्जेक्ट में, किस विषय में उनको परेशानी है, कौन सा बच्चा आगे बढ़ सकता है। तो इन सभी चीज़ों की उनको जानकारी देना, विद्यार्थियों को परामर्श देना, उनके जो प्रदर्शन कर रहे हैं उनकी जानकारी देना, जिस तरीके से उन्हें बताया जाता है कि वो कैसे आगे बढ़ सकते हैं, उनका अधिगम कैसे आगे बढ़ सकता है, तो इस तरीके से बच्चों का विकास करने की एक प्रक्रिया होती है आकलन करना। अब देखिए आकलन के प्रकार कौन कौन से हैं। विद्यार्थियों की उपलब्धि को ज्ञात करते समय अध्यापक द्वारा किसी मानक के विरुद्ध मूल्य निर्णय करना आकलन कहलाता है। तो यहाँ से आपको एक डेफिनेशन और मिल गई। अब देखिए दो यहाँ पर प्रकार होते हैं आकलन के, पहला भौतिक आकलन और दूसरा मानसिक आकलन। भौतिक आकलन क्या होता है? भौतिक आकलन में भौतिक गुणों जैसे कि विद्यार्थी की लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई और भार, इन सभी को मापा जाता है। इस आकलन को परिणात्मक आकलन कहा जाता है। मानसिक आकलन क्या होता है? मानसिक आकलन में मानसिक क्रियाओं, विद्यार्थियों की जो मानसिक क्रियाएं होती हैं जैसे कि बुद्धि, रुचि, उपलब्धि और अभियोग्यता, इन सभी का आकलन किया जाता है और यह गुणात्मक आकलन भी कहलाता है। तो ये भौतिक आकलन जो है इसे हम परिणात्मक आकलन भी कह सकते हैं, मानसिक आकलन को गुणात्मक आकलन भी कहा जा सकता है। तो ये आप ध्यान रखिएगा, हो सकता है कि भौतिक और मानसिक की जगह परिणात्मक और गुणात्मक भी दे सकता है। अब देखिएगा आकलन की विशेषताएं कौन कौन सी हैं। तो देखिए आकलन के द्वारा यह ज्ञात किया जाता है कि बालक ने शिक्षण के अंत में, यानी कि पढ़ाई जो कर ली बच्चे ने, सिलेबस कंप्लीट कर लिया या फिर बच्चा कोई पाठ को पढ़ लिया, उसके अंत में वास्तविक अर्थों में उसने क्या क्या सीखा है उस सब्जेक्ट से, उस जो सब्जेक्ट पढ़ रहा है उसके अंदर जो भी चैप्टर है उसमें से बच्चे ने क्या सीखा है। एक अच्छे आकलन में पांच गुणों का होना आवश्यक होता है और शिक्षक को छात्रों का आकलन करने से पहले यह ज्ञात कर लेना चाहिए कि आकलन के इन गुणों को पूरा कर रहे हों जो भी विद्यार्थी हैं। तो पांच कौन कौन से गुण हैं ये हम यहाँ पर देखेंगे। पहला जो है वो वैधता है।
अब वैधता क्या होती है? वैध आकलन वही होता है जो वास्तव में उन्हें उद्देश्यों का आकलन करे उनके और जिस उद्देश्य के लिए उसका निर्माण किया गया है। लेकिन शिक्षक जो है वो प्रायः ऐसे प्रश्नों को बच्चे से पूछने लगते हैं जो प्रमाणित नहीं होते हैं। जैसे कि उदाहरण यहाँ पर दिया गया है कि यदि छात्रों के कुछ बिंदुओं को याद करने की शक्तियों को जांचने हेतु प्रश्न बनाना है तो ऐसे प्रश्न बना दिए जाएं जो उनको तर्क, उनकी जो तर्क शक्ति है उसको जांचे। यानी कि जो जिस उद्देश्य से प्रश्न बनाए गए हैं, जिस उद्देश्य से जो सिलेबस दिया गया है उसी के अनुसार बच्चे को पढ़ाया जाना, उसी के अनुसार बच्चों से प्रश्न करना, तो वैधता होनी चाहिए। अगला क्या है? विश्वसनीयता होनी चाहिए। किसी भी आकलन का यह सबसे पहला महत्वपूर्ण गुण होता है। आकलन किसी भी समय या किसी भी परिस्थिति में किया जाए, लेकिन उसका परिणाम सदैव समान होना चाहिए, तभी वह क्या कहलाएगा? विश्वसनीय कहलाएगा। विश्वसनीय सामग्री वही है जिसमें एक स्तर के विद्यार्थी पुनः परीक्षा में लगभग एक समान उत्तर देते हैं। शिक्षक किसी भी योग्यता का हो, आकलन प्रायः एक ही समान होना चाहिए। अगर शिक्षक के द्वारा एक ही आकलन हेतु अलग अलग अंक प्रदान किया जा रहा है तो ऐसा आकलन विश्वसनीय नहीं कहलाता है। अगला जो गुण है वो व्यवहारिकता का है। तो आकलन जो है लागत, समय और सरलता की दृष्टि से वास्तविक, व्यवहारिक और कुशल होना चाहिए। ऐसा भी हो सकता है कि आकलन का कोई तरीका आदर्श हो किंतु उसे व्यवहार में ना लाया जा सकता हो, तो ऐसे तरीके को भी नहीं अपनाना चाहिए आकलन के अंतर्गत। उदाहरण देखिएगा, जैसे विद्यार्थियों को प्रयोगात्मक परीक्षाओं में सभी विद्यार्थियों को एक प्रयोग के स्थान पर अलग अलग प्रयोग देना अधिक सुविधाजनक और व्यवहारिक है, क्योंकि सबसे एक प्रयोग करवाने हेतु एक प्रकार के अनेक यंत्र उपलब्ध करवाने होंगे। हो सकता है कि ऐसा संभव ही ना हो, तो व्यवहारिकता का होना सबसे ज़्यादा जरूरी है। अगला गुण है मानकीकरण का। एक अच्छे आकलन को यह भी एक विशेषता होती है कि वह मानकीकृत होना चाहिए। विद्यालय में प्रायः जो भी परीक्षण किए जाते हैं वे राष्ट्र और राज्य के लिए किए जाते हैं, लेकिन मानकीकृत आकलन वह होता है जो कक्षा स्तर को शामिल करता है। आकलन और मूल्यांकन किस सीमा तक प्रशासन प्रक्रिया में समान है, इसको मानकीकृत निरूपित करता है और आकलन का प्राप्तांक प्रत्येक विद्यार्थियों का समान होना चाहिए। देखिए, ये जो गुण हैं, चार पांच गुण बताए गए हैं, ये आकलन के अंतर्गत होना आवश्यक है। तो आपको ये लग रहा होगा, हो सकता है कि यहाँ पर जो भी चीज़ें, ये देखिए समझाने लायक है भी नहीं, क्योंकि इतनी आसान भाषा में लिखा गया है कि यहाँ पर एक बार पढ़ देने से हो सकता है आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाए। और आप साथ में अपने जो भी बुक है आपके पास या फिर सीरीज़ है उससे भी आप पढ़ चुके होंगे या फिर पढ़ ही रहे होंगे। तो इस तरीके से अगर आप दो जगह या फिर एक टॉपिक को दो से तीन बार पढ़ रहे हैं तो अच्छे से आपको ये चीज़ें समझ में आ जाएंगी, कोई बहुत ज़्यादा कठिन वाली बात नहीं है। अब देखिएगा अगला जो गुण है उपयोगिता का।
आकलन विद्यार्थियों के लिए उपयोगी भी होना चाहिए। आकलन से प्राप्त परिणामों को छात्रों को बता देना चाहिए कि कैसा परिणाम है। आकलन करने के बाद जो विद्यार्थी है वो कैसा परफॉर्म कर रहा है, उसकी समस्या कहाँ पर है, तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो विद्यार्थियों को बता देनी चाहिए, जिससे विद्यार्थियों के अंदर जो भी कमियां हैं उसका वो सुधार कर सके। आकलन के द्वारा ही ये पता लग सकता है कि किस दिशा में बच्चे को सुधार करना है। यह सुधार पठन सामग्री में, अध्यापन विधि में भी हो सकता है। हो सकता है कि टीचर जो टीचिंग मेथड अपना रहा है उसमें कमियां हो, और भी कई सारी चीज़ों में हो सकता है। तो इस प्रकार आकलन विद्यार्थियों की और अध्यापकों की कमियों को, यानी कि सिर्फ विद्यार्थियों की ही नहीं बल्कि अध्यापक भी इसमें शामिल है, अध्यापक की भी कमियां पता चलती हैं आकलन करने के बाद। तो इन सभी कमियों को जानने और उन्हें दूर करने में बहुत ज़्यादा लाभकारी साबित होता है। तो ये रहा, हमने देखा यहाँ पर आकलन के जो गुण हैं उनको यहाँ पर देखा है। अब देखिएगा आकलन की आवश्यकता क्यों पड़ती है। तो आकलन जो है वो बच्चे की सीखने की क्षमता का पता लगाने के लिए किया जाता है कि बच्चा किस हद तक आगे बढ़ सकता है, अधिगम उसका कितना बेहतर हो सकता है, तो इसका पता लगाने के लिए आकलन किया जाता है। विभिन्न विषय क्षेत्रों के बारे में सीख सके बच्चा और कुशलता प्राप्त कर सके, इसके लिए आकलन किया जाता है। विभिन्न विषय क्षेत्रों में उपलब्धि तक उपलब्धि स्तर तक बच्चा पहुंच सके, एक स्वस्थ और उपयोगी जीवन जी सके, अपनी रुचियों, अभिरुचियों, प्रेरणा और कौशल का विकास कर सके तथा समय के साथ आने वाले बदलाव जैसे कि अधिगम, व्यवहार, प्रगति, इन सभी की जांच कर सके और उसके अनुसार समायोजन कर सके। स्कूल के अंदर व बाहर होने वाली गतिविधियों और अवसरों पर प्रतिक्रिया दे सके। तो इस तरीके की चीज़ों के लिए आकलन की आवश्यकता अवश्य होती है। तो दोस्तों ये आज का हमारा टॉपिक यहीं पर समाप्त होता है। I hope आपको ये सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आई होंगी और अगर अभी भी यहाँ पर कुछ डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा, मैं उन सभी डाउट को क्लियर करने का प्रयास करूँगी। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं अगली क्लास में कुछ नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।